जय हिंद एवरीवन। आईटीबीपी की तरफ से लगातार भर्ती निकाला जा रहा है। आईटीबीपी ट्रेडमैन का ऑनलाइन 20 तारीख से चालू है और ऑनलाइन का लास्ट डेट 18 अगस्त रहने वाला है। और आज आईटीबीपी की तरफ से एक और नई भर्ती निकाल दी गई है। ITBP Animal Transport की भर्ती है। अगले साल जब ये भर्ती निकाली गई थी ना तो उसमें ज़्यादा वैकेंसी नहीं था, लेकिन इस साल थोड़ा ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिल रहा है। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, अगर आप सिंपल दस पास हो तो आप सभी लोगों के लिए ये भर्ती है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों को इस भर्ती के बारे में बताने वाला हूं। इसमें सबसे पहले आपका दौड़ कराया जाएगा, 1600 मीटर का दौड़ कराया जाएगा, ठीक है ना। दौड़ होने के बाद आपका हाइट वेट नापा जाएगा, उसके बाद से इसमें पेपर कराया जाएगा। पेपर में क्या क्या पूछा जाएगा सारी चीजें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। और ये जो आईटीबीपी की तरफ से नई भर्ती निकाली गई है तो इसमें हाइट कितना होना चाहिए ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। और ये भर्ती काफी अच्छी खासी है, ठीक है ना। इसका सैलरी भी अच्छा खासा है और ये परमानेंट भर्ती है। ऐसा नहीं है कि चार साल के लिए है, पाँच साल के लिए है, ये परमानेंट भर्ती है। और ऐसी भर्तियों में ज़्यादा कंपटीशन भी नहीं होता है, क्योंकि मतलब ऐसी कोई भी भर्ती निकाली जाती है जिसमें दस हज़ार वैकेंसी नहीं रहता है, बीस हज़ार वैकेंसी नहीं रहता है, तो बहुत कम ही लोग फार्म भरते हैं। सोचते हैं कि यार इसमें तो बहुत कम ही वैकेंसी है, तो इसमें एप्लीकेशन फीस भी ज़्यादा नहीं है। इसलिए आप सभी लोगों को ये पूरा वीडियो ध्यान से देखना है और इसमें फार्म जरूर भरना है, ठीक है ना। मैं आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में भी बताने वाला हूँ। और जितने साथी अभी तक मेरे Teligram Channel में नहीं जुड़े हो तो पता नहीं किस दुनिया में जी रहे हो यार। मेरा Teligram Channel Nilesh vlog के नाम से है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और फर्स्ट कमेंट में भी दे दूंगा, तो वहां से जाकर आप लोग मेरे Teligram Channel में जुड़ जाना, क्योंकि मेरे Teligram Channel में आप लोगों को पूरा नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। ये रहा आईटीबीपी की तरफ से जो नई भर्ती निकाली गई है उस भर्ती का पूरा का पूरा नोटिफिकेशन। आईटीबीपी का फुल फॉर्म होता है Indo Tibetan border police force. ये जो भर्ती है ना मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, मतलब गृह मंत्रालय के अंतर्गत आती है। और इसका सैलरी देखो, मतलब वही पच्चीस हजार पाँच सौ लिखा गया है ना, तो पैंतीस से चालीस हजार शुरुआत में ही मिलता है और पचास इक्यासी हजार सौ रुपया तक मतलब मिलता है, ठीक है ना। तो सैलरी वैलरी बहुत अच्छा रहता है। बाकी देखो आपका हेड कांस्टेबल का भर्ती निकाला गया है और कांस्टेबल Animal Transport का भर्ती निकाला गया है, जो मेल और फीमेल सभी लोगों के लिए है। तो जो आपका हेड कांस्टेबल वाला भर्ती है ना, इसमें तो आपका बारह पास मांगा है, अभी मैं आप लोगों को आगे दिखा दे रहा हूं। और बारह पास के साथ साथ डिप्लोमा भी मांगा है, लेकिन इसमें ज़्यादा वैकेंसी भी नहीं निकाला गया है, सिर्फ नौवे वैकेंसी निकाला गया है। और जो आपका कांस्टेबल वाला है ना, जैसे constable animal transport animal transport male के लिए है, कांस्टेबल Animal Transport फीमेल के लिए है और कांस्टेबल नीलमैन फॉर मेल के लिए है। तो इसमें आपका ऑल इंडिया के लिए एक सौ पंद्रह वैकेंसी है, ठीक है ना। और सबसे नीचे वाले में मतलब नीलमैन में चार वैकेंसी है। तो जो दस पास वाला है उसमें ज़्यादा वैकेंसी है, तो ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना।
और इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो 10 पास वाला है उसी के बारे में ज़्यादा करके बताने वाला हूँ। यहाँ पर देखो, इससे पहले जब 2023 में ये वाला भर्ती निकाला गया था तो उस टाइम सिर्फ बावन वैकेंसी निकाला गया था ऑल इंडिया के लिए, ठीक है ना। और बावन वैकेंसी में आपका चौवालीस वैकेंसी मेल मतलब लड़कों के लिए निकाला गया था और आपका आठ वैकेंसी फीमेल मतलब लड़कियों के लिए निकाला गया था। लेकिन इस साल वैकेंसी को बढ़ा दिया गया है, तो इसको आप लोग देख लेना, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो आगे यहाँ पर जैसे इसमें उम्र कितना होना चाहिए ये भी आप लोग देख लो। इसमें फार्म भरने के लिए कम से कम आपका उम्र 18 साल होना चाहिए और अधिक से अधिक आपका उम्र 27 साल होना चाहिए हेड कांस्टेबल वाले में, ठीक है ना। और हेड कांस्टेबल वाले में 12 पास होना चाहिए। 12 पास के साथ साथ आपके पास डिप्लोमा का भी सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब कांस्टेबल का बात कर लेते हैं। देखो कांस्टेबल Animal Transport वाले में फार्म भरने के लिए कम से कम आपका उम्र अट्ठारह साल होना चाहिए और अधिक से अधिक आपका उम्र 25 साल होना चाहिए। मतलब कब से इसका फार्म भरा जाएगा वो भी अभी मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो मतलब कांस्टेबल Animal Transport वाले में फार्म भरने के लिए कम से कम 18 साल उम्र होना चाहिए और अधिक से अधिक 25 साल उम्र होना चाहिए। और कांस्टेबल नील मैन में फार्म भरने के लिए कम से कम 18 साल उम्र होना चाहिए और अधिक से अधिक 27 साल उम्र होना चाहिए। और दोनों में सिंपल 10 पास मांगा है, कोई भी आईटीआई का सर्टिफिकेट नहीं मांगा है, कोई भी कंप्यूटर का सर्टिफिकेट नहीं मांगा है और ना ही कोई भी टाइपिंग वाइपिंग मांगा है, ठीक है ना। तो इसको आप लोगों को अच्छे से जान लेना है। बता दिया हूँ कि इसमें फार्म भरने के लिए उम्र कितना होना चाहिए और किसमें कितना पास मांगा गया है। अब आप लोग इसका सिलेक्शन प्रोसेस देख लो कि इसमें सबसे पहले क्या कराया जाएगा। तो इसमें सबसे पहले आपका पीईटी कराया जाएगा, मतलब फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट कराया जाएगा, दौड़ कराया जाएगा, ठीक है ना। दौड़ के बारे में यहाँ पर बताया गया है, लड़कों का दौड़ यहाँ पर 1600 मीटर कराया जाएगा और 1600 मीटर दौड़ने के लिए साढ़े सात मिनट का टाइम मिलेगा। तो जो फौज वाले बंदे रहते हैं वो लोग तो एक भी दिन नहीं दौड़ेंगे, तभी भी इसमें दौड़ मार देंगे। और उसके बाद से दौड़ होने के बाद तुरंत लॉन्ग जंप कराया जाएगा, ठीक है ना। ग्यारह फुट लॉन्ग जंप कराया जाएगा और तीन चांस आपको मिलेंगे। उसके बाद से हाई जंप कराया जाएगा साढ़े तीन फुट, ठीक है ना, और इसमें भी आप लोगों को तीन चांस मिलेंगे। उसके बाद से नीचे फीमेल के बारे में बताया गया है, फीमेल के मतलब लड़कियों के बारे में बताया गया है। तो फीमेल का दौड़ 800 मीटर होगा और 800 मीटर दौड़ने के लिए 4 मिनट 45 सेकंड का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद से मतलब दौड़ होने के बाद इन लोगों का भी लॉन्ग जंप होगा और इन लोगों को नौ फीट नौ फीट मतलब लॉन्ग जंप करना रहेगा, तीन चांस मिलेंगे। उसके बाद से हाई जंप होगा, लड़कियों के लिए भी मतलब हाई जंप तीन फुट करना रहेगा, जिसमें तीन चांस दिए जाएंगे। तो फिजिकल के बारे में यहाँ पर बताया गया है, आप लोगों को पता चल गया है। फिजिकल होने के बाद हाइट नापा जाएगा, ठीक है ना, और हाइट वाइट नापा जाने के बाद इसका पेपर कराया जाएगा। तो जब हाइट नापा जाएगा तो हाइट कितना होना चाहिए ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है ना। यहाँ पर हाइट के बारे में भी बताया गया है। आप ऑल इंडिया में किसी भी राज्य से आते हो वैसे तो इसमें हाइट 170 सेंटीमीटर लड़कों का है और लड़कियों का हाइट एक सेंटीमीटर मांगा गया है और लड़कों का नॉर्मल चेस्ट 80 सेंटीमीटर होना चाहिए और 5 सेंटीमीटर चेस्ट को फुलाना रहता है, फुलाकर पचासी सेंटीमीटर होना चाहिए। तो हाइट के बारे में आप लोगों को पता चल गया, लेकिन जितने भी साथी एस टी कैटेगरी से आएंगे तो उन लोगों को हाइट में छूट भी मिल जाएगा। भाई उस तरह से हाइट 170 लग रहा है, लेकिन जो लोग एस टी कैटेगरी से आएंगे ना तो उन लोगों का हाइट एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए और लड़कियों का हाइट 150 सेंटीमीटर होना चाहिए। और एस टी कैटेगरी वालों को मतलब चेस्ट में भी छूट मिलेगा। इन लोगों का नॉर्मल चेस्ट छिहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाकर इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए और फीमेल का चेस्ट नहीं नापा जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर कुछ पहाड़ी क्षेत्र का नाम दिया है, जैसे यहाँ पर जैसे नागालैंड दिया है, अरुणाचल प्रदेश दिया है, मणिपुर दिया है, त्रिपुरा दिया है, मिजोरम दिया है और भी बहुत सारा राज्य दिया है, लद्दाख दिया है। तो इन लोगों का हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मांगा गया है और लड़कियों का हाइट 155 सेंटीमीटर मांगा गया है। तो हाइट के बारे में आप लोगों को पता चल गया है। अब आगे यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि पेपर में क्या क्या पूछा जाएगा और पेपर देने के लिए कितना टाइम मिलेगा। अब आप लोगों के मन में चल रहा होगा कि इसका जो पेपर होगा वो ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, क्योंकि ऐसा बहुत सारे लोगों के मन में चलता है। तो इसका पेपर आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, ठीक है ना, ऑनलाइन पेपर होगा। जब दौड़ वौड़ हो जाएगा ना, हाइट वाइट नपा जाएगा तो ऑनलाइन पेपर होगा। पेपर में आपके टोटल 100 प्रश्न पूछे जाएंगे 100 नंबर के। अब किस किस सब्जेक्ट से प्रश्न पूछे जाएंगे वो भी यहाँ पर बताया गया है। पेपर में जनरल नॉलेज से 25 प्रश्न 25 नंबर के पूछे जाएंगे। उसके बाद से आपका मैथ से 25 प्रश्न 25 नंबर के पूछे जाएंगे। उसके बाद से आपका एनालिटिकल एप्टीट्यूड से 25 प्रश्न 25 नंबर के पूछे जाएंगे। उसके बाद से बेसिक नॉलेज से पच्चीस पच्चीस प्रश्न 25 नंबर के पूछे जाएंगे। तो टोटल 100 प्रश्न 100 नंबर के पूछे जाएंगे और पेपर देने के लिए दो घंटे का टाइम मिलेगा, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न रहेंगे। तो ये तो आप लोगों को सारी चीजें क्लियर हो गई हैं। अब आप लोग देख लो कि इसका ऑनलाइन मतलब इसमें फॉर्म कितने तारीख से कितने तारीख तक भरा जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों को एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूंगा। जितने भी साथी डिफेंस लाइन से जुड़े हुए हैं, तैयारी कर रहे हैं, उन सभी लोगों को ये पता होना चाहिए। मेरा एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है नीलेश डिफेंस करियर। अगर आप अभी तक मेरे नीलेश डिफेंस करियर एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए हो तो पता नहीं किस दुनिया में जी रहे हो यार। फटाक से प्ले स्टोर पर जाओ और वहाँ पर नीलेश डिफेंस करियर लिखकर सर्च मारो, वहाँ पर मेरा एप्लीकेशन दिख जाएगा। तो प्ले स्टोर से नीलेश डिफेंस करियर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके उसमें अपना आईडी पासवर्ड बना लेना है। और कोई भी इस तरह का भर्ती निकाला जाएगा तो बिल्कुल आसान भाषा में, जैसे एप्लीकेशन में एक लेटेस्ट जॉब का सेक्शन है तो उसमें आप लोगों को सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगा। उसको आप लोगों को मतलब हमेशा चेक करते रहना कि कौन भर्ती निकाला गया है, मतलब उसमें कितना पास मांगा है, हाइट कितना मांगा गया है। पहले वो सब नहीं था मेरे एप्लीकेशन में, लेकिन मैं अभी नया उसको डलवाया हूँ, ठीक है ना। फिर देरी किस बात की है, फटाक से प्ले स्टोर से नीलेश डिफेंस करियर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। आने वाले समय में कोई भी भर्ती निकाली जाएगी तो उसमें जो पेपर होगा ना, मतलब वो पेपर आप लोगों को जैसे प्रीवियस ईयर में जिस टाइप के प्रश्न पूछे गए थे उस पेपर से रिलेटेड वो पूरा का पूरा प्रश्न मेरे एप्लीकेशन में देखने को मिल जाएगा। इसके ऑफिशियल वेबसाइट से आप लोगों को फार्म भरना है, ठीक है ना। इसका जो फार्म है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है कि online mode will be opened. यहाँ पर बताया जा रहा है कि 12 अगस्त 12 अगस्त से ये जो Animal Transport की भर्ती निकाली गई है ना आईटीबीपी के अंदर, तो इसका फार्म 12 अगस्त से भराना चालू हो जाएगा। और फार्म भराने का लास्ट डेट क्या रहने वाला है, तो फार्म भराने का लास्ट डेट 10 सितंबर रहने वाला है। तो आप लोग याद रखना 12 अगस्त से इस भर्ती का फार्म भराना चालू होगा और फार्म भराने का लास्ट डेट लास्ट डेट आपका 10 सितंबर रहने वाला है। तो मैं आप लोगों को आईटीबीपी की नई भर्ती के बारे में सारी चीज़ें बताने का कोशिश किया हूँ। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करना, उसको मैं बताने का कोशिश करूंगा। बाकी ये रहा आईटीबीपी का वर्दी, ये लोग पहाड़ी क्षेत्र में काम करते हैं, इन लोग का वर्दी भी इंडियन आर्मी से मिलता जुलता है। तो चलो ठीक है, ये पूरा नोटिफिकेशन आप लोगों को मेरे टेलीग्राम में मिल जाएगा। और जितने साथी प्ले स्टोर से अभी तक मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए हो तो भाई आप लोग मेरे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लो। नीलेश डिफेंस करियर के नाम से है। कोई भी भर्ती आएगी तो उसका पूरा नोटिफिकेशन मैं अपने एप्लीकेशन में भी भेजा करूँगा।